दोस्तों आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि HDFC bank में अपना ज़ीरो बैंक बैलेंस अकाउंट कैसे खोलें और उसमें जो आपको कार्ड मिलेगा, SMS service मिलेगी, सब कुछ फ्री में होने वाला है, आपको एक भी रुपया नहीं देना होगा। तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, HDFC की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। लिखेंगे हम HDFC, इतना लिख के आपको गूगल के ऊपर सर्च कर लेना है और यहाँ पे सबसे पहले लिंक को ओपन कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहला लिंक है उसको ओपन करते ही यहाँ पे लिखा होगा what are you looking for, तो इसके ऊपर हमें क्लिक करना है। बट यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ एडवर्टाइजमेंट आपको देखने को मिल रही है, इस एडवर्टाइजमेंट को आपको रहने देना है और यहाँ पे लिखा होगा what are you looking for, तो इसके ऊपर हमें क्लिक करना है और यहाँ पे हमें अकाउंट्स के ऊपर सिलेक्ट कर लेना है। फिर लिखा होगा सिलेक्ट प्रोडक्ट, तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ सेविंग अकाउंट। इतना लिखते ही दोस्तों यहाँ पे लिखा होगा नो मोर, इसके ऊपर हमें क्लिक कर लेना है। और ध्यान रहे दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे सेविंग अकाउंट होंगे, हमें किसी को भी नहीं यूज़ करना है। यहाँ पे हमें नीचे खिसका जाना है। इसको जब मैं ऊपर की तरफ खिसकाऊंगा यानी स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो स्क्रॉल डाउन करने पर नीचे आप देख सकते हैं लिखा होगा basic saving bank deposit account BSBDA। दोस्तों ये जो स्मॉल अकाउंट है इसको खोलने के लिए क्या क्या होता है यहाँ पे आप देख सकते हैं, enjoy a free deposit zero balance account और कुछ इस तरीके का ये रहता है। और यहाँ पे लिखा है कि आपको फ्री में एक रुपे कार्ड मिलेगा आपके अकाउंट को एक्सेस करने के लिए और यहाँ पे आपको 4 फ्री विड्रॉवल्स मिलेंगे ATM से पर मंथ। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगा BDSM में। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ याद रखना आपको ज़रूरी है कि ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये आप ऑनलाइन कर सकते हैं, आपको बैंक में जाने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, continue using your mobile number, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है और यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर टाइप कर लेना है। इतना लिख के आपको दोस्तों यहाँ पे सबमिट के ऊपर क्लिक कर लेना है और यहाँ पे ओके के ऊपर क्लिक करने के बाद में आपको वापस सबमिट करना है। दोस्तों ये जो प्रोसेस है आप अपने मोबाइल नंबर से भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, अपने मोबाइल में भी आप कर सकते हैं। मैं यहाँ पे लैपटॉप में कर रहा हूँ, दोनों में सेम तरीका है। यहाँ पे आपको दोस्तों देख सकते हैं ऑप्शन मिल रहे होंगे अकाउंट ओपनिंग इंस्ट्रक्शंस, तो इसके ऊपर क्लिक करते ही आपको यहाँ पे सिंगल के ऊपर क्लिक कर लेना है, नॉमिनी यहाँ पे आपको येस कर देना है और प्रोडक्ट वेरिएंट में आपको यहाँ पे रेगुलर सेविंग अकाउंट करना है। दूसरा आप दोस्तों मत करना, दूसरा आपका काम नहीं होगा। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ regular saving account. Regular saving account open करने के बाद में यहाँ पे मुझे लिखना होगा नाम। दोस्तों नाम लिखने के बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपना नाम कर लिया है कंप्लीट। नाम कंप्लीट करने के बाद में यहाँ पे आपका जो मोबाइल नंबर है वो दोस्तों यहाँ पे लिखा आ रहा होगा और फिर यहाँ पे साइड में लिखा होगा आपका स्टेट। आपको स्टेट में सिलेक्ट कर लेना है अपना जो भी हो, मेरा राजस्थान है। और राजस्थान सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे सिटी पूछी जा रही है कि आप कौन सी सिटी में रहते हैं, कहाँ से आप बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पे जिस सिटी में मैं अपना अकाउंट ओपन करवाना चाहता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे अपनी सिटी में अकाउंट ओपन करवाना चाहता हूँ, तो मैंने अपनी सिटी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे बहुत सारी है तो यहाँ पे मैंने अपनी सिटी को सिलेक्ट कर लिया है। और यहाँ पे अपनी सिटी में जितने भी ब्रांच होंगे उनके नाम आ जाएंगे। मेरी सिटी में सिर्फ एक ही ब्रांच है HDFC का, तो उसका नाम आ चुका है। और यहाँ पे दोस्तों मैं कर लेता हूँ ओके। ओके के ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे लिखा होगा टाइप्स ऑफ, यहाँ पे आपको कैप्चा कोड टाइप करना है। यहाँ पे मैं अपना कैप्चा कोड टाइप कर लेता हूँ 5 small t and big T और RSB। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। इसके बाद में दोस्तों आपके सामने वापस सेकंड फॉर्म ओपन होगा, इसको आपको फिलअप करना होगा। यहाँ पे क्या लिखा है कि पर्सनल डिटेल्स में आपको सबसे पहले टाइटल के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको मिस्टर मिसेज जो भी हो आप दोस्तों वो आप लिख सकते हैं। यहाँ पे मैं जो सिलेक्ट करना है वो मैं कर रहा हूँ। इसके बाद में दोस्तों मैं ये फैमिली में दूसरा मेंबर है उनके नाम से मैं ये करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे मैं इसको भी कर लेता हूँ। और इसके बाद में यहाँ पे आपका ऑफिस नंबर पूछेगा, आपको अपना ऑफिस नंबर कुछ डालना होगा। तो यहाँ पे अगर आपके पास ऑफिस नंबर नहीं है तो कोई बात नहीं, यहाँ पे आप कुछ भी दूसरा सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर के अलावा कुछ और भी डाल देता हूँ। जैसे मन से मैंने कुछ भी डाल दिया है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे मेरे पास ना ऑफिस नंबर है ना रेजिडेंस नंबर है। एंड then इसको मैंने जैसे कुछ भी करके फिलअप कर दिया है। और यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी डालनी है, आपकी जो भी ईमेल आईडी हो। अपनी ईमेल आईडी फिलअप करने के बाद में यहाँ पे पूछ रहा होगा डेट ऑफ बर्थ। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ डालने के लिए यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके का बना होगा। तो यहाँ पे मैं अपनी डेट ऑफ बर्थ में जनवरी है सिलेक्ट कर लेता हूँ, बिल्कुल जनवरी, 1 जनवरी। और दोस्तों यहाँ पे अपनी जो सन है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ। सन मैंने सिलेक्ट कर लिया है। सन सिलेक्ट करने के बाद में कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। यहाँ पे अपना जेंडर सिलेक्ट करना है, आपका जो भी हो। यहाँ पे मैं फैमिली अकाउंट कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड डिटेल देना होगा। तो पैन कार्ड में आपको यस कर लेना है। यस करने के बाद में आपको कुछ KYC documents के जरिए आपको कुछ तो देना होता है। तो यहाँ पे पैन कार्ड है वो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। पैन कार्ड के बिना आपका ये काम नहीं होगा। पैन कार्ड के बिना आपको 16 फॉर्म भरना होगा, वो फॉर्म आपको ऑफलाइन भरना होता है। तो यहाँ पे मैं जैन लिख लेता हूँ।
अब दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने अपना पैन कार्ड डिटेल है वो फिलअप कर दिया है और यहाँ पे रजिस्टर इंस्टा अलर्ट के ऊपर चेक मार्क कर देंगे। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे इसके लिए आपके पास कुछ बताया जा रहा है, जो जो इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं वो हमें सिलेक्ट कर लेनी है। और यहाँ पे अपना ओके का बटन है, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे लिखा होगा अब मेलिंग एड्रेस के ऊपर बताया जा रहा है, हमें अपना मेलिंग एड्रेस डाल देना है। जैसे मैं अपना डाल देता हूँ यहाँ पे मैंने अपना मेलिंग एड्रेस में यहाँ पे सबसे पहली है एड्रेस लाइन 1, एड्रेस लाइन 2 और लैंडमार्क। तो यहाँ पे मैं अपनी एड्रेस लाइन 1 डाल देता हूँ। यहाँ पे मैंने डाल दिया है। और एड्रेस लाइन सेकंड में मैं अपनी सिटी के बारे में कुछ डाल देता हूँ, यहाँ पे इसकी पूरी इंफॉर्मेशन। दोस्तों ये डालने के बाद में आपको लैंडमार्क डालना होगा, यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। ये फिलअप करने के बाद में यहाँ पे रेजिडेंस टाइप पूछ रहा है कि भाई साहब क्या है, तो यहाँ पे हम कर लेंगे अपना जो भी हो। अगर आप किराए पे रहते हैं या फिर पीजी में रहते हैं तो पीजी सिलेक्ट कर सकते हैं, रेंटेड है जो भी है। और यहाँ पे मैं अपना ओन बाय ओल्ड सेल्फ और स्पाउस के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ, अपना खुद का हो। तो यहाँ पे पोस्टल कोड में आपको अपना कोड डाल देना है, पोस्टल कोड यानी जिप कोड, और जो भी आप कहें अपना पिन कोड कह सकते हैं, वो मैंने यहाँ पे फिलअप कर दिया है। और ये करने के बाद में अब दोस्तों आपको क्या करना है, ये लिखने के बाद में यहाँ पे पेमेंट एड्रेस डिटेल, यहाँ पे आपका जो पेमेंट एड्रेस डिटेल है मतलब जो मेन चीज़ है वो अभी आपका जो परमानेंट एड्रेस है वो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। परमानेंट एड्रेस मेरा, मैंने अपना परमानेंट एड्रेस दोस्तों डाल दिया है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको परमानेंट एड्रेस डालने के बाद में, यहाँ पे आपको अपना स्टेट सिलेक्ट करना होगा। मैंने अपना स्टेट सिलेक्ट कर लिया है, आप देख सकते हैं राजस्थान में हूँ मैं। और यहाँ पे मेरी जो सिटी है उसको भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे मेरी सिटी आ चुकी है। पोस्टल कोड पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। पोस्टल कोड दोस्तों डालने के बाद में यहाँ पे लिखा होगा ऑक्यूपेशन डिटेल्स, मतलब आप क्या करते हैं, आपका जो व्यवसाय क्या है, आप क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं। तो यहाँ पे जो मैं इसके बारे में डाल देता हूँ। और यहाँ पे दोस्तों मैं फैमिली अकाउंट खोल रहा हूँ किसी और फैमिली मेम्बर के लिए, तो यहाँ पे मैं हाउसवाइफ का सिलेक्शन कर लेता हूँ। और अगर आप चाहते हैं कि भाई सैलरीड है या फिर आप एम्प्लॉयड है, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं और सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल है, स्टूडेंट्स है, जो भी है आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। और यहाँ पे लिखा है सोर्स ऑफ फंड, सोर्स ऑफ फंड में यहाँ पे आपको दोस्तों कुछ अदर्स के ऊपर मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। आप यहाँ पे चाहे तो कुछ भी कर सकते हैं, आपका जो बिजनेस इनकम है, एग्रीकल्चर है, या फिर आपके ऊपर जो भी है आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं बिजनेस इनकम के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ और एनुअल ग्रोस आपकी यहाँ पे मैं ये सिलेक्ट कर लेता हूँ। और इसके बाद में डेबिट कार्ड और एटीएम कार्ड के बारे में पूछा जा रहा है कि आपको चाहिए या फिर नहीं चाहिए, तो मैं यहाँ पे यस कर लेता हूँ। अगर हमें डेबिट कार्ड चाहिए तो यहाँ पे ओके के ऊपर क्लिक कर लेंगे। ओके के ऊपर क्लिक करने के बाद में लिखा होगा यहाँ पे अपना आपको क्या करना है, आधार कार्ड अपलोड कर देना है और फिर आपको अपलोड करना है अपना पैन कार्ड। इसको आपको कंटिन्यू फिर कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना नॉमिनी डिटेल डालना होगा। कंटिन्यू क्लिक करने के बाद में नॉमिनी डिटेल डालने के बाद में जब आप इस चीज़ को सबमिट कर देंगे तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। यहाँ पे लिखा होगा जो आपकी एप्लीकेशन है वो बैंक वालों ने ले ली है और एप्लीकेशन लेने के बाद में अब आपको आएगा कुछ टाइम पे फ़ोन, और फ़ोन जब भी आपके ब्रांच की तरफ से आपको किया जाएगा तो ब्रांच वाले आपके घर पे आएंगे, आपके घर पे welcome kit लेके आएंगे, आपका डेबिट कार्ड एटीएम कार्ड जो भी होगा वो लेके आएंगे, आपके एक बार साइन ले लेंगे और आपका जो केवाईसी वेरिफिकेशन है वो भी वहाँ बैठे बैठे आपके घर आके कर लेंगे। आपको ब्रांच जाने की कोई ज़रूरत नहीं होगी, वो खुद आएंगे, सब कुछ काम करेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।